स्वागत है आप सभी का the fourth estate news network में और मैं हूं रंजन। आज बड़े बड़े वादे जो है सरकार की तरफ से किए जाते हैं, बड़ी बड़ी बातें सरकार की तरफ से की जाती है, अकाउंटेबिलिटी की बात की जाती है, कामकाज में ट्रांसपेरेंसी की बात की जाती है और ये भी कहा जाता है कोई भी प्राइम पोस्ट है वहाँ पर कोई भी पर्सन जो है दो साल से ज़्यादा टिक नहीं सकता। लेकिन ये शायद कहा जाएगा कि ऐसा ही एक उल्टा इसका हो रहा है एक जगह पे, जगह है सांबा, जहाँ पर अभी भी एक पोस्ट है, प्राइम पोस्ट है, जहाँ पर एक पर्सन जो है, ब्लू आइड पर्सन जो है, वो पिछले ढाई साल से भी ज़्यादा वक्त हो गया, लगभग तीन साल होने वाले हैं उसको, अभी तक उस पर्सन की ट्रांसफ़र नहीं हुई और उसके अंडर कई सारे लोग आए, उनके ट्रांसफ़र्स हो गई, डीसी आया उसकी ट्रांसफ़र हो गई, लेकिन वो पर्सन अभी भी वहीं टिका हुआ है। मैं बात कर रहा हूँ सीपीओ की, चीफ प्लानिंग ऑफिसर की, और जो पिछले तीन साल से एक ही पोस्ट पे सांबा में टिकी हुई है मैडम, और अभी तक उनकी ट्रांसफ़र नहीं हुई है। और जाने क्या रीज़न है ऐसा कि अभी तक उनको ट्रांसफ़र नहीं किया गया, क्योंकि बातें तो बहुत की जाती हैं कि दो साल से ज़्यादा का वक्त जो है एक जब पोस्ट पे आप नहीं बिता सकते, एक जगह पे आप नहीं बिता सकते, लेकिन अभी तक क्या रीज़न है, क्यों नहीं आया गया, वो सरकार जाने। और भी कई सारे मुद्दे हैं, उन सब पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं केली मंडी के जो सरपंच हैं मिस्टर Ravinder Sambyal, उनसे बात करेंगे। रविंदर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है the fourth estate news network में।
धन्यवाद।
जी रविंदर जी, क्या कहना चाहेंगे, पिछले तीन साल का लगभग अब वक्त होने चला है, ब्लू आइड पर्सन बैठा हुआ है एक ही पोस्ट पे, ट्रांसफ़र नहीं हो रही, क्या कहना चाहेंगे इस पे?
देखिए, सबसे पहले बड़ी बात यह है कि तीन साल हो गए हैं इस पोस्ट पे बैठे हुए इन्हें, तो इनके बाद दो डीसी जो हमारे यहाँ से ट्रांसफ़र हो गए हैं। सुषमा चौहान जी थी जो हमारे सांबा डीसी थी, उनके बाद रोहित खजूरिया जी आए, वो भी ट्रांसफ़र हो गए हैं। अभी अनुराधा गुप्ता जी है, मतलब तीन टेन्योर तीन डीसी हमारे जो है यहाँ पे आ गए हैं, लेकिन ये मैम यहाँ पे अभी भी बैठी हुई हैं। पता नहीं कितनी इनकी लाइजन है ऊपर सेक्रेटरीट तक की, इनको कोई उठाने वाला नहीं है। गवर्नमेंट की तरफ से बड़े बड़े वादे किए जाते हैं कि दो ओवर से ज़्यादा अपने टेन्योर कोई निकाल नहीं सकता, लेकिन कुछ ऐसी पोस्टें हैं जो कि देखने में चाहे छुपी हुई हो, लेकिन काम पूरा जो है इनके थ्रू किया जाएगा। जैसे कि मैं आपको बता दूं, कई प्लान्स जो हमारे आते हैं, जैसे डिस्ट्रिक्ट के जो प्लान्स बनते हैं उनमें जो फंड्स आएंगे वो इनके थ्रू लगने हैं। इसके अलावा कोई अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई प्लान्स आते हैं वो इन्होंने सैंक्शन करने हैं। बहुत से प्लान हम कई बार इनके पास लेके चल गए हैं। अब ये तीसरे टेन्योर की मैं बात कर रहा हूँ कि फर्स्ट हमने जब सुषमा चौहान थी, उन्होंने हमें एक ट्रांसफार्म, शन्नी जस्सू हमारा पड़ता है गांव, वहाँ का ट्रांसफार्म सैंक्शन किया था। उसके लिए मात्र कोई चार पाँच लाख रुपए का वो ट्रांसफार्म था जो वहाँ पे लगना था। आप सोच सकते हैं कि तीन साल से उस ट्रांसफार्म के लिए हम इस ऑफिस में जा रहे हैं। जब जाते हैं एक ही बात सुनने को मिलती है, पैसे नहीं है। जब जाते हैं एक ही बात सुनने को मिलती है, पैसे नहीं है। कभी हम सरपंची पंची इकट्ठे होकर आते हैं, कभी हम डेपुटेशन लेकर जाते हैं। जब डीसी के पास जाते हैं तब डीसी उनका कहना होता है कि प्लानिंग मैन को पूछो, जब पैसे आए हैं हम लगा देते हैं। जब मैम के पास जाते हैं तो मैम का एक ही जवाब है, पैसे नहीं आ रहे। आखिर क्यों ऐसा किया जाता है?
क्यों ऐसा किया जाता है? बार बार लोगों को परेशान किया जाता है। अगर आपके पास पैसे नहीं, आपने सैंक्शन नहीं, आप बंद कर दो, बोल दो कि हमने नहीं देना है। अगर एक चेयर पे बैठे हुए हो, आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। अगर लोग परेशान हैं, मैं आपको जैसे बता रहा हूं कि गांव का कई बार डेपुटेशन, हम खुद डेपुटेशन लेकर कई बार इनके पास आ चुके हैं, इनको पूरा हमने वो बनाकर दे दिए, लेकिन उसके बाद भी पैसे नहीं। इसी के साथ में कई सैंक्शन जो हमें होती हैं, जैसे हमें कभी कोई डीसी साहब हमारी पंचायतों में विजिट करेंगे या कभी जाएंगे, वहाँ पे कोई छोटा सा तालाब है उसके लिए पैसे, पैसे सैंक्शन होते हैं, कोई बोरवेल नहीं है उसके लिए पैसे सैंक्शन होंगे, कोई रोड नहीं है उसके लिए पैसे सैंक्शन होंगे, या कि मतलब बहुत सी स्कीम्स ऐसी आती हैं जिसके तहत पैसे सैंक्शन होंगे और हर साल बर साल इनको जो फंड्स हैं वो आते हैं इसके लिए, लेकिन वो फंड्स हमें नहीं दिए जाते। आखिरकार जैसा कि मैं आपको पीछे बता दूं, पीछे हमारे सांबा डिस्ट्रिक्ट की जो मार्केट थी, मेन मार्केट हमारी सांबा की, उसको पूरी को डीसी रोहित खजूरिया जी ने तोड़फोड़ कर दी। उसकी तोड़फोड़ करने के बाद आज दो साल होने के बावजूद भी वो तोड़फोड़ ऐसी ही पड़ी हुई है। आखिरकार अगर आपने तोड़फोड़ की है, माना कि लोगों ने कुछ इंक्रोचमेंट की होगी, उसकी तोड़फोड़ आपने करके रख दी है, लेकिन उसको क्लियर करना भी आपका काम है, उसका वहां पे काम करवाना। अगर आपने उसको जो इंक्रोच किया उसको तोड़ा है, उसके आगे नाली बननी है, उसके आगे नाला बनना है, सड़क बननी है, फुटपाथ बननी है, आखिरकार वो कौन बनाएगा? मैं आज भी आपको बताता हूं कि वो जो हमारे दुकानदार हैं, हमारी पूरी की पूरी मार्केट तोड़ के इतने परेशान हुए हैं। कई बार हम ऑफिसरों के ऑफिस में चक्कर लगा चुके हैं, लेकिन उसके ऊपर कोई गौर नहीं दे रहा। डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट की मार्केट है, कैसा हमारा रिस्पांस लोगों को जाता होगा, जब लोग देखते होंगे तो क्या सोचते होंगे, कैसी डिस्ट्रिक्ट है। लेकिन ये ऑफिसर है, इनकी तरफ से ना कोई उसके लिए प्लानिंग की जा रही है, ना ही उसके लिए कोई पैसे आ रहे हैं, ना ही वहां पे कोई काम किया जा रहा है। चीफ प्लानिंग ऑफिसर जो यहां पे बैठा है, उसने पूरी डिस्ट्रिक्ट का प्लान करना है कि पूरी डिस्ट्रिक्ट में जो भी काम है उसके लिए जैसे डीसी को डायरेक्शन डीसी साहब देंगे उसके ऊपर काम किए जाएंगे। लेकिन हम हम जब ऑफिस में जाते हैं तो उनका एक ही कहना होता है कि फंड्स नहीं है। गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट रोज दिन दहाड़े, रोज सोशल मीडिया पे, मीडिया के ऊपर, रोज चैनल्स में आ रहा है, करोड़ों के फंड्स जो हैं हमें दिए जा रहे हैं। आखिरकार वो फंड्स कहां हैं? अगर वो फंड्स हमें दिए नहीं जा रहे, चीफ प्लानिंग मैडम बोल रही है कि हमारे पास पैसे नहीं है, तो फिर वो जहां तो एक भद्दा मजाक हम लोगों से किया जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ से, जहां फिर ऐसे जो ऑफिसर जो बैठे हैं, जो अपना टेन्योर पूरा करने के बाद यहां पे आराम से बैठे हैं, क्यों? क्योंकि कोई पूछने वाला नहीं है, कोई इनकी अकाउंटेबिलिटी करने वाला नहीं है कि आपने अगर पैसे आए हैं लगा कहां रहे हो। मुझे तो नहीं लगता कि हमारे सांबा में इन्होंने कोई पैसा लगाया है अभी तक। फिर हम ये पूछेंगे कि मैडम जी, अगर आपको यहां पे चेयर पे बिठाया हुआ है, आप हमें सजेस्ट करें, आप हमें बोलें, आप हमें बताएं, हम आगे अप्रोच करें। अगर आप नहीं कर सकते, हम डीसी साहब से अप्रोच करते हैं, डीसी साहब नहीं कर सकते डिवकॉम साहब से अप्रोच करते हैं, एडवाइजर टू लेफ्टिनेंट गवर्नर से करते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर से करते हैं। लेकिन हमें सिर्फ एक ही बात बोली जाती है, फंड्स नहीं आ रहे। इसका मतलब जो लोगों की रिजेंटमेंट देखने को मिल रही है, जगह जगह से आ रही है, वो बिल्कुल साफ है, बिल्कुल क्लियर है और सच है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट को कोई पैसा नहीं दे रहा, कोई फंड्स नहीं आ रहे हैं। इसलिए ऐसे ऑफिसर जो यहां पे बैठे हुए हैं, प्लान पूरे बनाते हैं, लेकिन उनको ग्राउंड में लाने के लिए पैसे हमें नहीं देते।
जी, इसमें मैं बीच में आपको रोक रहा हूँ। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि इस वजह से भ्रष्टाचार को भी बढ़ावा मिल रहा है और कहीं ना कहीं सरकार की जो कथनी होती है, कहती कुछ है सरकार और करती कुछ है, उसमें भी वो चीज़ भी लग रही है कहीं ना कहीं इस चीज़ से।
देखिए, हम आपको बता रहे हैं कि करनी और कथनी में बड़ा फर्क है। आपने करनी कर दी, बीस हजार करोड़ रुपया जम्मू कश्मीर को दे दिया। अब जब आगे की बात आती है इन ऑफिसरों के पास, जब इनके पास फंड्स आते हैं, इन्होंने आगे प्लान करके लगाने होते हैं, आखिरकार वो फंड्स कहां पे लग रहे हैं? मैं आपको ज्यादा दूर नहीं, मैं अपने सांबा की, डिस्ट्रिक्ट सांबा की बात करूंगा कि हमारे सांबा में हमें पता चलना चाहिए। मैं एक सरपंच हूं, मैं सांबा का सरपंच होने के नाते मेरे राइट्स बनते हैं कि मुझे पता हो कि हमारे जो फंड्स आ रहे हैं ये कहां पे लगाए जा रहे हैं। तो अगर नहीं लगाए जा रहे तो इसका सीधा सा एक ही मैं आपको बोलूंगा कि एक भद्दा मजाक जो जम्मू के लोगों के साथ किया जा रहा है, सिर्फ झूठे वादे किए जा रहे हैं ग्राउंड के ऊपर, और रियलिटी में अगर वो फंड्स आए हैं, जो फंड्स लग रहे हैं दिख नहीं रहे, इसका मतलब एक मजाक जो है हम लोगों के साथ ये कर रहे हैं। ऐसे ऑफिसर जो लोगों को सेटिस्फाई ना कर सके, अगर आप नहीं हैं आपके पास, आप फंड्स बोलिए, हम डिवकॉम साहब के पास हाजिर होंगे, हमारे सांबा के फंड्स कहां गए, हमारे सांबा के फंड सांबा में लग क्यों नहीं रहे? अगर सांबा के फंड्स नहीं लग रहे, इसलिए कुछ ना कुछ यहां पे कथनी और करनी में फर्क देखने को मिल रहा है।
आपने कहा डिवकॉम साहब से भी आप इस चीज़ के बारे में बात कर सकते हैं, अगर वो बताएं। इसी पे आपसे एक सवाल रहेगा कि क्या अभी तक आपने लगभग कितना काफ़ी टाइम से, जैसे आपने कहा दो साल से ट्रांसफार्मर की बात भी की आपने, और भी कई सारी चीज़ें की, आप कई चीज़ों की बात की कि फंड्स नहीं आ रहे, क्या आपने कभी इस चीज़ को लेकर डिवकॉम साहब से जाकर बात करने की कोशिश की है? क्या उनसे कोई बात की है इस बारे में?
देखिए, मैं आपको बताता हूं, हमारी सपवाल पंचायत है। सपवाल पंचायत में हमारे डिवकॉम संजीव वर्मा जी थे, उन्होंने एक तालाब के लिए हमें पैसे दिए, हमने वो तालाब तैयार कर दिया। नौ लाख रुपए की लागत से हमने वो तैयार तालाब तैयार करवाया है। जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स है इस समय चल रही हैं कि वाटर बॉडी जो हैं उनको लिए अनलिमिटेड पैसा जो है वो आप यूज कर सकते हो। वो आज तालाब हमें बनाए हुए दो साल हो गए। जब हम उस तालाब के पैसे लेने के बाद डीसी ऑफिस में जाते हैं, मैडम का कहना है कि हमारे पास फंड्स नहीं है। जब डीसी मैम से उनसे बोलते हैं, वो बोलते हैं कि डिवकॉम साहब से बोलो, उन्होंने फंड्स दिए हैं। जब डिवकॉम ऑफिस में जाते हैं, उनका कहना है कि फाइनेंस कमिश्नर की तरफ से हमें पैसे नहीं आ रहा, फाइनेंस डिपार्टमेंट जो है हमें पैसे नहीं दे रहा। फिर हम, हमने वहां से वो फाइल उठाकर फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास गए, उन्होंने बोला कि हम डीसी सांबा को लिखते हैं कि आपके बजट में से अगर आपके पास कुछ पैसा बचा हुआ है तो इसको दे दे। और सबसे बड़ी मजाक की बात यह है कि आज तक हमें दो साल के बाद भी उस तालाब के पैसे नहीं मिले हैं। मैं आपको रियलिटी ये दिखा रहा हूं, वो तालाब का नौ लाख रुपए का जो काम हुआ है, उसके बिल्स बनाए, सब कुछ हमने काम कंप्लीट करके उस बंदे को, उस कॉन्ट्रैक्टर को, उस नागरिक को उसका क्या कसूर था कि 9 लाख रुपए का काम करवा कर दे दिया है, लेकिन डिपार्टमेंट की तरफ से, एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, डिवकॉम की तरफ से, फाइनेंस कमिश्नर की तरफ से उस तालाब के पैसे नहीं मिल पा रहे जनाब। वो कैसे काम करेगा? कोई दूसरा काम करना होगा, कोई नया कॉन्ट्रैक्टर कैसे काम करेगा, नया ठेकेदार वहां पे कैसे काम करने आएगा अगर दो-दो साल तक हमें पैसे नहीं मिलेंगे तो?
बैक टू विलेज पे आऊँगा। बैक टू विलेज की बड़ा ज़्यादा हाइप दिया गया। बैक टू विलेज 1 था, बैक टू विलेज 2 था या 3 था, लगभग हर किसी को बहुत ज़्यादा हाइप दिया गया। लेकिन सवाल ये है कि बैक टू विलेज के बाद क्या गांव में कुछ काम हुआ है या नहीं?
अगर बैक टू विलेज जब शुरू हुआ था तो हमें भी बड़ी इच्छाएं थी उससे, हमारे लोगों को बड़ी इच्छाएं थी। माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ से एक प्रोग्राम जो बनाया गया बैक टू विलेज, चलो गांव की तरफ, लोगों में बड़ा उत्साह था कि अभी हमारे जो मसले मसाइलें हैं वो हल होंगे, सेक्रेटरीट लेवल के ऑफिसर हमारी पंचायतों में आएंगे, हमारे साथ बैठेंगे, जो छोटे छोटे मसले मसाइलें होंगे वहीं पे बैठ के फोन के ऊपर हल किए जाएंगे। जैसे प्रोग्राम शुरू हुआ बैक टू विलेज फंड, वहां पे हजारों की तादाद में लोगों ने उस डिपार्टमेंट में हिस्सा लिया। जब हमारी ग्राम सभाएं लगी, क्योंकि लोगों को विश्वास था, प्रधानमंत्री के ऊपर विश्वास था कि हमारा काम होकर रहेगा। ये जो प्रोग्राम बैक टू विलेज, चलो गांव की ओर बना है, ये हमारे लिए बना है, अब हमारे काम कहीं ना कहीं देखने को मिलेंगे। प्रोग्राम शुरू हो गया, हमने प्रोग्राम करवाया, लोगों ने अपने मसले मसाइले दिए। सबसे बड़ी जो दिक्कत परेशानी उस समय, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी, वो ये थी कि सेक्रेटरीट लेवल के ऑफिसर नहीं, बल्कि एक बिजली का AEE, एक हाई सेकेंडरी का लेक्चरर और ऐसे ऐसे लोग तो वो हमारे गांव में भेजे गए जिन्होंने ये काम करवाने थे। मैं पूछता हूं, क्या AEE XEN को डायरेक्ट फोन करके कोई अपना काम करवा सकता है? अगर कर सकता है तो वो लोग हमें दिखाए जाएं जिन लोगों ने वो काम किए उस डिपार्टमेंट में। फर्स्ट जो हुआ, जो काम हमने रखे थे, हमारी जो पंचायत की रजिस्टर हैं उनके ऊपर हमने काम लिख कर दिए थे। बैक टू विलेज सेकंड आ गया। सेकंड के बीच में जो हमें 5 लाख रुपया दिया गया, वो 5 लाख रुपया भी हमें नहीं मिला जी। हमारी डेवलपमेंट के लिए जो 5 लाख रुपया दिया गया, वो भी हमें सेकंड आने पे नहीं मिला। फिर हमारी तरफ से हमारी पंचायत एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट सांबा ने प्रोटेस्ट किया, पहले सांबा में किया, सांबा के बाद प्रेस क्लब जम्मू में किया, और कम से कम 70-80 सरपंच हम यहां पे इकट्ठे होकर आए। हमने अपनी गुहार लगाई, एलजी जम्मू कश्मीर से रिक्वेस्ट की कि हमारे जो पहले काम हुए हैं उनकी पेमेंट्स हमारे जो यहाँ के लोकल लोग हैं, जो कॉन्ट्रैक्टर हैं, जो अनएम्प्लॉयड यूथ है, जिन्होंने वो काम किया है, उनको वो पैसे दिए जाएं, ताकि नेक्स्ट जो काम कभी आए उसके लिए और कॉन्ट्रैक्टर जो है आगे आए और जो अनएम्प्लॉयड यूथ है उनको कोई अपना सोर्स ऑफ इनकम मिल सके। फिर जब हमने जहां पे बड़ा हल्ला गुल्ला किया, उसके बाद ही हमें वो पैसे नहीं मिले। बैक टू विलेज 2 हो गया। 2 के बाद इन्होंने हमें वर्बली बोला गया कि तीन लाख रुपया मिलेगा, लेकिन बैक टू विलेज टू में भी कोई काम नहीं मिला, पैसे नहीं मिले। वो पांच लाख का काम अभी पेंडिंग जो किए थे लोगों ने, उसकी पेमेंट पेंडिंग थी। इसी के साथ में बैक टू विलेज टू में जो हमारे साथ वादे किए गए, सेम काम, वही रजिस्टर्ड, वही काम जो हमने दिए थे। हमें जा, हम जानते हैं कि बड़ा काम यहां पे नहीं हो सकता, ये नहीं करवा सकते। हमारी कोई खंबा टूटा था वो खंबा लगवाना था, कोई तार टूटी है तार लगवानी है, पानी का कोई कनेक्शन है, कोई हेड पंप ठीक करवाना है, कोई एग्रीकल्चर का छोटे मोटे इंप्लाइज के लिए वो लेना है, कोई आ, हमारा पॉन्ड है, तालाब है, वहां पे फिशेज डालनी है, या कोई हेड पंप का काम करवाना है, वही काम थे। लेकिन बैक टू विलेज टू में भी वो काम नहीं किए गए, वैसी की जैसे के वैसे। जब बैक टू विलेज थ्री आया हमने उसको बाइकाट किया। हमारे डिस्ट्रिक्ट सांबा में हमारे सरपंचों ने उसको बाइकाट किया। हमने पहले ही बोलना शुरू कर दिया कि हम बाइकाट नहीं। अगर आप लोगों को इस झमेले में डालेंगे, लोगों की कितनी होप्स थी हमारे ऊपर, बैक टू विलेज वन की, बैक टू विलेज टू की, क्योंकि हमने बड़ी बड़ी सभाएं लगाई थी, जनसभाएं लगी, दिन में जनसभाएं लगी, रात्रि में जनसभाएं लगाई गई। उन ऑफिसरों को हमने अपने गांव में रखा, गांव के बीच में एक चौपाल बनाकर वहां पे लोगों को बुलाकर उनके साथ डिस्कशन हुई।
एक चीज़ बीच में पूछना चाहूँगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से जो है बड़े ऑर्डर्स वादे किए जाते हैं, बड़े ऑर्डर्स निकाले जाते हैं। वैसे ही जम्मू कश्मीर में एलजी की तरफ से जो है बड़ी सारी चीज़ें जो है लोगों की भलाई के लिए निकाली जाते हैं, बड़े सारे ऑर्डर्स निकाले जाते हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि टॉप लेवल से तो ऑर्डर आ गए, लेकिन कुछ डाउन लेवल पर जो है वहाँ पर कुछ नेक्सस है जो ये चीज़ें आगे लोगों तक जो है लोगों को सहूलियतें मिलने नहीं देते, या लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो शायद आगे तक पहुँचाई नहीं जाती हैं? क्या ऐसा कुछ है इशू?
बिल्कुल सही बात है आपकी। माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो ऊपर से जो डायरेक्शन दी है, ये डिपार्टमेंट जो इक्कीस डिपार्टमेंट जिन्होंने हमारे साथ काम करना था उनको डायरेक्शन आई है, लेकिन अगर ये डिपार्टमेंट काम करेंगे तो ही काम होगा। ये कभी नहीं चाहते कि माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना जो पंचायतों को सशक्त करने का है वो कामयाब हो, इसलिए ये डिपार्टमेंट आगे नहीं आते। मैं आपको बता देता हूं कि ये जो डिपार्टमेंट जिन्होंने हमारी ग्राम सभा में आना होता है, हर बार हमारे साथ में काम करना होता है, सिर्फ जब एक प्रोग्राम होता है बैक टू विलेज तब ये डिपार्टमेंट आते हैं, तब भी चुनिंदा डिपार्टमेंट कोई सात आठ दस डिपार्टमेंट आएंगे जो वहां पे काम करेंगे, या हमें कोई स्कीम्स के बारे में दिखाएंगे या स्कीम्स देंगे, उसके अलावा कोई डिपार्टमेंट नहीं आता। इसकी रिटर्न में हमने जो कंप्लेन है, पहले बीडीओ सांबा, उसके बाद एसीडी सांबा, उसके बाद डीसी सांबा, इन सबको हमने रिटर्न में ये कंप्लेंट्स दी है कि ये डिपार्टमेंट हमसे नहीं ताल्लुक रखते हैं, हमारे साथ नहीं आते हैं, इसलिए ये काम नहीं हो पा रहा। इसी के साथ में इन्होंने बैक टू विलेज थ्री करवाया। थ्री में जब हमें दस लाख रुपया इन्होंने दिया पंचायत फंड के लेवल पे, उन्होंने कहा कि ये दस लाख रुपया बैक टू विलेज का आपको आया है। इसमें एक कंडीशन रख दी कि पंचायत का कॉन्ट्रैक्टर ही होगा, वो ये काम जो है करवाएगा, वो ये टेंडर भरेगा, उसी का टेंडर निकलेगा, वो ही करवाएगा। देखिए बहुत सी ऐसी पंचायतें हैं, जैसा कि मैं अपने सांबा का बोलता हूं, हमारे सांबा का सुंब का एरिया है, सुंब ब्लॉक है, वो इतनी रिमोट एरिया है, इतना पहाड़ी एरिया है, वहां पे कॉन्ट्रैक्टर ही नहीं है। हमारे सांबा के बॉर्डर में चले जाएं, इतना एरिया है नीचे वाला वो बॉर्डर का कि वहां पे कॉन्ट्रैक्टर नहीं है। हमारे नड्ड बेल्ट में चले जाए, ऊपर सरना है, अब ये वाली पंचायतें हैं, कॉन्ट्रैक्टर नहीं है। अगर है तो कोई एक या दो कॉन्ट्रैक्टर है। दस लाख रुपया मिला, आज सात आठ महीने होने के बाद भी वो दस लाख रुपया नहीं लग पाया, क्योंकि उसके ऊपर किसी ने स्टैंड ही नहीं लिया, कोई डिपार्टमेंट आगे नहीं आया। क्या पीडब्ल्यूडी था, क्या हमारा रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट था? अगर आपने वो हमारा लिया है एक बार दो बार, अगर आपको लग रहा है कि वहां पे कॉन्ट्रैक्टर नहीं है, हमारे टेंडर डले हैं, कोई टेंडर नहीं डला, जहां एक डला, एक बंदे ने डाला, दो ने डाला, आप उसको रिवाइज करें, कोई नया ऑर्डर निकालें, सेक्रेटरीट को वहां पे लिखें, डिपकॉम को लिखें, लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ लिखें, उनकी जब मीटिंग होती है उसमें इस मुद्दे को उठाएं। लेकिन ये डिपार्टमेंट नहीं चाहते कि हमारी पंचायतों की तरक्की हो, हमारी डेवलपमेंट हो, हमारे लोग जो परेशान हुए हैं उनके काम हो, क्योंकि इन्होंने सिर्फ मजा लेना है, अपनी चेयर है, एसी लगे हैं, ऑफिस बनाया है, वहां पे बैठे हैं, ग्राउंड में क्या हो रहा है इन्होंने किसी ने नहीं देखना।
यानी कि इसका मतलब ये भी है कि जो ब्लॉक दिवस मनाया गया, जो ब्लॉक दिवस की जो बात की गई थी, वहाँ पर भी कुछ देखने को मिला या नहीं, मैं आपसे जानना चाहूँगा।
देखिए, जो जैसे बैक टू विलेज था वैसे ही सेम ब्लॉक दिवस था, क्या था? कुछ नहीं था। ब्लॉक दिवस में कोई आया या नहीं है उसको तो तजर्बा भी नहीं दिया गया।
यानी कि ग्राउंड पर वही जीरो है, काम जीरो है।
हम आप कथनी और करनी, आपकी वही बात आ गई, कथनी और करनी में आपको सीधे दिखा रहा हूं कि ग्राउंड लेवल के ऊपर अगर जाइए देखा जाए कि क्या पंचायतों में ये सब कुछ हुआ है, अगर हुआ है तो हम माननीय प्रधानमंत्री जी का जो सपना है पंचायतों को सशक्त करने का, मानेंगे कि वो ये काम हो रहे हैं। लेकिन ये एक भी डिपार्टमेंट, खासकर हमारे जम्मू कश्मीर के जो डिपार्टमेंट हैं, डिपार्टमेंट के ऑफिसर हैं, ये कभी नहीं चाहते कि प्रधानमंत्री जी का सपना साकार हो, पंचायतों में खुशहाली आए, पंचायतों में डेवलपमेंट हो।
यानी कि यानी कि पंचायतों में ऑन ग्राउंड कोई भी डेवलपमेंट देखने को नज़र नहीं आ रही है, ये आपका कहने का मतलब है, क्योंकि स्टार्टिंग से आपको सुन रहा था, ये मतलब मेरे को निकल कर सामने आ रहा है। क्या यही सही है?
देखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से हमारे जम्मू रीजन के खासकर जो जितने भी मीडिया चैनल्स हैं, मैं उन सभी से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि गांव-गांव में जाकर मेरी जो मैं जो बातें कर रहा हूं, इन बातों का पता लगाया जाए, इन बातों पे संज्ञान लिया जाए कि क्या वाकई में ऐसी चीजें जो हैं वो देखने को मिल रही हैं या नहीं मिल रही हैं। ये जो डिपार्टमेंट है ये काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जितनी बार हम इन डिपार्टमेंट के पास जाएंगे, मेन जो हमारी दिक्कत रोटी कपड़ा मकान जैसे होता है, बिजली, पानी, राशन और एग्रीकल्चर, ये चार पांच डिपार्टमेंट हैं जिनके साथ हमारे डेली का ताल्लुक इनके साथ होता है। मैं एक एक्सीएन के पास जाऊंगा, एक एडब्ल्यू के पास जाऊंगा, जेई के पास जाऊंगा, अगर उनसे बोलूंगा कि हमारे यहां पे पानी के लिए दिक्कत आ रही है, कोई दो बाल खराब हो गए हैं, बाल लेने हैं, कोई पाइप खराब हुई है, कोई पाइप जोड़नी है, बड़े प्रोजेक्ट को छोड़ दो, ट्यूबवेल की तो बात ही छोड़ दे, वो तो एक ऐसा पहाड़ है जब उनके पास जाए उनको सीधा होता है कि ये तो हो ही नहीं सकता। मतलब एक नुकसान देखिए हमें जो लोगों को हो रहा है, उनका सीधा सीधा हमारे से जवाब होता है हमारे पास फंड्स नहीं है। मैं एक सरपंच हूं, मेरा एडब्ल्यू, एक्सियन, डीसी, इनके तक मेरी अप्रोच है, मैं इनके पास अप्रोच करूंगा। उनका सीधा कहना होता है कि हमारे पास फंड्स नहीं है। अगर ये फंड्स नहीं है तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कैसे बोला जा रहा है कि करोड़ों रुपए हम पंचायतों के संरक्षण के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए दे रहे हैं? आखिर वो करोड़ों रुपए है कहां पे? माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, एलजी जम्मू कश्मीर जी, डिवकॉम जम्मू कश्मीर, डिवकॉम हमारे जम्मू रीजन के, हमारे डीसीज, मैं उनसे ये बात पूछना चाहता हूं कि वो जो करोड़ों रुपए आ रहे हैं, आज जब हमें बिजली की जरूरत है, हमारी बिजली पूरी नहीं की जा रही, पानी की जरूरत है, पानी पूरा नहीं किया जा रहा। सेंट्रल गवर्नमेंट का वादा जो वाटर बॉडीज को लेकर तालाब बनाने का है, नाले बनाने का है, खड्ड बनाने का है, हमारी माइनिंग है, आखिर वो चीजें जा कहां रही हैं? मुझे प्रधानमंत्री जी से सिर्फ एक बात पूछनी है। मैं एज ए जम्मू कश्मीर सरपंच आपसे एक बात पूछना चाहता हूं कि आखिर ये डिपार्टमेंट, हमारे जम्मू के डिपार्टमेंट, हमारी जम्मू कश्मीर के एलजी साहब ये हमें बताएं कि हमारा जो दुर्दशा इस समय देखने को मिल, हमें पानी नहीं मिल रहा, हमें पीने के लिए पानी, चार चार दिन हमारे सांबा की, मैं आपको बता रहा हूं, पांच पांच दिन के बाद हमारे सांबा में पानी आ रहा है। चार दिन हमारी बिजली बंद है जनाब, चार दिन हमारी बिजली बंद है। सभी लोग इकट्ठे होके सड़कों पे आए, हमने प्रोटेस्ट किए, धरने किए, चार दिन के बाद बिजली बहाल की जा रही है। ये कैसा न्यू इंडिया है? ये कैसा नया भारत है? हम कैसे यहां पे रहेंगे? हम देशभक्त लोग हैं, भारत माता की जय कहने वाले हैं, लेकिन फिर भी हमारे साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है जैसे हम आतंकवादी हों, जैसे हम पाकिस्तान के हों। बड़े बड़े वादे जो यहां पे किए जा रहे हैं, आखिर वो वादे हैं कहां पर? हमें भी दिखाए जाएं। हम तो, मैं तो आपको बोल रहा हूं कि हम मकानों से हम वापिस संताली वाली कुल्लियों में आ रहे हैं, छप्परों में वापिस आने को तैयार हो गए हैं, क्योंकि एक तरफ महंगाई वो मार रही है, दूसरी तरफ एक बड़ा माइनिंग माफिया जो हमारे जम्मू कश्मीर में फैला हुआ है उसने मार दिया है। आखिरकार एक गरीब इंसान जो तीन सौ रुपया, दो सौ रुपया दिहाड़ी लेगा, वो कहां से अपना मकान बनाएगा? हमें समझ नहीं आ रही। मेरा प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी से मेरी सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि ये जो बड़े बड़े ऑफिसर यहां पे ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं, आखिर ये जम्मू के बारे में सोच क्या रहे हैं? क्या जम्मू में आपको वोट के लिए हमने कोई कसर छोड़ी थी? पूरे जम्मू ने पच्चीस सीटें आपको जिताकर दी हैं। हमारी तरफ से अगर कोई कसर है तो आप बोलिए, लेकिन उसके बाद भी अगर हमारे साथ ये हालात होंगे तो हम आपको सीधी सीधी अपनी, मैं एक पंचायत का सरपंच होने के नाते मेरी जो व्यवस्था है, मेरी जो हालत है, मेरी पंचायत की हालत बनी हुई है, मैं उसके ऊपर बात कर रहा हूं। यही हालत पूरे सांबा डिस्ट्रिक्ट में जो तहलका है, बिजली बोलिए, पानी बोलिए, राशन बोलिए, या कोई स्कीम जो बोलिए, उनके लेकर ये आपने को देखने को मिल रहा है।
आपने रोटी कपड़ा बात की, मकान की, अभी स्कीम की भी बात की, इसलिए मैं आना चाहूँगा पीएम आवास योजना पर।
पीएम आवास योजना की बात की गई थी, लेकिन ऑन ग्राउंड में आपसे जानना चाहूँगा, स्पेशली आपसे जानना चाहूँगा सांबा की हालत। ऑन ग्राउंड पीएम आवास योजना के तहत कितने लोगों को फ़ायदा हुआ, क्या फ़ायदा हुआ भी है या नहीं हुआ है?
देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना, जिसे पहले इंदिरा आवास योजना कहा जाता था, हमें सुनने में आता था कि किसी पंचायत में एक, दो या तीन घर मिलते थे लोगों को, वो आवास योजना जो है वो चलती थी। जब हमारी टाइम आया, हमने सरपंची इलेक्शन जीती, हमें बताया गया हमें बताया गया कि अनलिमिटेड जितने भी मकान हैं वो सारे दे दो, हम सभी बना देंगे। बहुत खुशी हुई। माननीय प्रधानमंत्री जी को वोट दिया जो, उसकी हमें लगा कि ये भरपाई हमारे लोगों की होगी। हम लोग अपने लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए जो लड़ते हैं, बाकी में उनके काम हो गए। हमने अपनी जो पंचायत के जो जितने भी मकान थे पूरे लिख कर दे दिए, बना दिए। जनाब, दो साल से ऊपर हो गया हमें वो प्रधानमंत्री आवास योजना दिए हुए। पहली बार यहां से दिल्ली गए और सबसे बड़ी बात, जियो टैगिंग की गई। ये भी नहीं है कि कोई हम गलत देंगे, अगर कोई गलत देगा, जियो टैगिंग के साथ उसको पूरे फोटो लेके भेजा गया, वहां से सिलेक्ट होकर कुछ घर वापिस आए, जो जैसे आपने मैंने दिए थे, मेरे पच्चीस घर वापिस आ गए कि ये पच्चीस घर आपने लोगों को देने हैं। आज दो साल होने के बाद पंचायतों में प्रधानमंत्री आवास योजना का एक घर भी नहीं दिया गया। ढाई तीन साल हमारी सरपंची को हो गए, ढाई साल रह गए। अब वो किसने देना है, किसके लिए रखा है या कौन देगा, ये हमें नहीं पता। बहुत बड़े बड़े वादे किए गए, थ्री टायर सिस्टम के लिए बोला गया। पहले सरपंच इलेक्शन, बीडीसी इलेक्शन हुई, बहुत लोगों को खुशी हुई। उसके बाद डीडीसी इलेक्शन हुई, और ज्यादा खुशी हुई कि हमारे काम होंगे। उसके बाद डीडीसी चेयरमैन भी बन गए जनाब, लेकिन काम आज तक कोई नहीं दिए गए। ना बीडीसी को कोई एक रुपया मिला, ना डीडीसी को कोई एक रुपया मिला, ना चेयरमैन को। और सरपंचों का जो एक बार हमें फंड्स मिले थे, उसके बाद प्लान के ऊपर प्लान, प्लान के ऊपर प्लान, कभी फोर्टीन एफसी के प्लान, कभी अपेक्स के, कपेक्स के प्लान, कभी और प्लान, प्लानों के ऊपर प्लान जो है वो चलते जा रहे हैं। जब हम प्लान देते हैं, दो महीने के बाद जब प्लान मैच्योर होने की बात आती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से हमारे आरडीडी डिपार्टमेंट बताता है, रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट वो बताता है कि सेंटर ने गाइडलाइंस चेंज कर दी है। कैसा मजाक है, एक सरपंच, एक पंचायत, लोग ना हो गए, मजाक हो गया। हमने एक प्लान बनाने के लिए पूरी पंचायत को बुलाना होता है, ग्राम सभा लगती है, उसके बीच में लोगों के काम पूछे जाते हैं, जो प्रायोरिटी पे काम होते हैं वो प्लान बनाया जाता है, वहां पे खर्चा आता है हमारा। हमारी अगर हमने वहां पे लोगों को बुलाना है, चाय पानी खाने पीने का बंदोबस्त करना, वहां पे खर्चा आता है, वो प्लान बनाकर देते हैं। लेकिन अफसोस, दो महीने के बाद पता चलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये आपकी स्कीम जो प्लान है इसको चेंज कर दिया है, नई गाइडलाइंस आ गई हैं, इसके तहत आप नए काम दो। अब मैं ये पूछना चाहता हूं कि जिन लोगों ने वो काम दिए हैं, जब उन लोगों का ये पता चलता है कि ये वाले प्लान कैंसिल हो गए हैं, वो सारा गुस्सा जो है वो सरपंची हम लोगों को उनका सहन करना पड़ता है। ये ऑफिसर तो मजे से बैठे हैं अपने दफ्तर में, ना ये हमारी ग्राम सभाओं में आएंगे, ना ये लोगों को विश्वास दिलाएंगे, ना ही लोगों को अवेयर करेंगे। बस मुंह से बोल देंगे चेंज हो गया है, इसको नया प्लान बात कराओ और नया प्लान दे। ये तो हालात चल रहे हैं पंचायतों में। कहां से डेवलपमेंट होगी? कौन करेगा डेवलपमेंट? हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट से हमारी कोई शिकायत नहीं है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से पैसे आ रहे हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर के डिपार्टमेंट हम लोगों को पैसे देके राजी नहीं है।
जी, एक आखिरी सवाल आपसे एक on short on a short note जानना चाहूँगा। पिछले काफ़ी काफ़ी समय, फिर काफ़ी टाइम से आपको सुन रहा हूँ अभी मैं, काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना जो है मेरे को लग रहा है आपको करना पड़ रहा है। इसके अलावा, इन सब दिक्कतों के अलावा और कौन कौन सी दिक्कतें हैं जिनका सामना आप लोगों को करना पड़ रहा है, और कहीं ना कहीं विकास के लिए जो विकास की बात की जाती है उसके लिए इन जो जो चुनौतियां हैं वो कहाँ पर है, उनको किस प्रकार से जो है हल किया किया जाना चाहिए सरकार की तरफ से?
देखिए, सीजनल जो अभी सीजन चल रहा है, इस समय किसानों का एक पूरे साल की मतलब मेहनत जो होती है उन्होंने इस टाइम पे करनी होती है। जैसे कि इस समय चावल की खेती की जा रही है। चावल की खेती के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत है हमें पानी की, बिजली की। बिजली आएगी, मोटर चलेगी, पानी निकलेगा, किसान की खेती होगी और किसान अपना जो फसल है वो उगा पाएगा। मैं आपको सांबा की बात बता रहा हूं कि इतने बुरे हालात हैं कि पानी का नामो निशान ही नहीं है। पानी का नामो निशान नहीं, बिजली ही नहीं है। बिजली वालों के पास जाओ तो उनका एक ही कहना है कि फंड्स नहीं है। उनको सीधी सी बात होती है, मैं, हम ये नहीं बोल रहे कि सिर्फ सांबा की, मैं आपको सांबा से लेकर हम जम्मू में डिवकॉम ऑफिस भी जाते हैं, हम एडवाइजर टू लेफ्टिनेंट गवर्नर से भी मिलते हैं, सभी डिपार्टमेंटों के डायरेक्टर से भी मिलते हैं, और हमारी अप्रोच एलजी तक जाने की भी होती है, पर हमें टाइम नहीं मिल पाते वहां पे। वादे बड़े किए जाते हैं, जब मर्जी दरबार खुले हैं, जब मर्जी आकर कोई भी मिल सकता है, लेकिन हमें शायद मिलने नहीं दिया जाता वहां पे। हम, हमारे पास लास्ट ऑप्शन हमारी बचती है प्रोटेस्ट, धरना, हम वो भी करते हैं। जैसे कि आपको बता दें, पिछली फसल जो हमारी हुई है गेहूं की, सांबा में कम से कम हजारों कनाल जो फसल है जल गई। कसूरवार कौन? बिजली डिपार्टमेंट, क्योंकि वो स्ट्रक्चर जो बिजली का, वो स्ट्रक्चर जो वो पोल्स, वो जो तार वायर जो निकल रही हैं, साथ साथ में मेरे ख्याल से सत्तर साल का जो स्ट्रक्चर बना हुआ है वही खेतों में चल रहा है, अपग्रेड उसको किया नहीं गया। वो तार जब कनेक्ट होगी, जैसे ही फसल पकी होगी उसको आग लगती है, सारी फसल जल जाती है। कई बार हमने मीडिया को बुलाकर, जम्मू के मीडिया ने भी कवर किया कितने बुरे हालात हो रहे हैं, वही हालात अब मौके के आगे हैं। मैं अभी भी हमारे एलजी जम्मू कश्मीर से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि गांव के जो लोग हैं, किसान जो हमारे जम्मू कश्मीर के हैं, जिनके लिए बड़े-बड़े वादे किए जाते हैं, जिनको, जिनकी, अ, जिनकी, अ, खेती को अपग्रेड करने के लिए बड़ी-बड़ी योजनाएं बनाई जा रही हैं, जिनके लिए अरबों खरबों रुपए हमारे यहां पे आ रहे हैं, क्या वो ग्राउंड में लोगों को मिल पा रही हैं?
क्या बिजली हमारे गांव में पहुंच पा रही है जिससे हम पानी मोटर से चलाकर अपनी फसल तैयार कर सकें? गवर्नमेंट की तरफ से, इस गवर्नमेंट की तरफ से नहीं, 2014 से पहले हजारों के हेड पंप हमारे गांव में लगे हुए हैं, जिसकी वजह से हम पानी पी रहे हैं। नहीं तो हम तालाब का पानी पीते हैं जनाब। अभी भी हम तालाब और नदियों का, हमारा सुंब एरिया है, रिमोट एरिया है, अभी भी तालाब, गांव है, अभी भी तालाब का पानी पी रहे हैं। और कई बार मीडिया इसको क्लियर कर रहा है, क्या वो हमारी जम्मू कश्मीर के एलजी गवर्नमेंट तक नहीं पहुंच पा रहे ये चीजें? अब जो हेड पंप लगे हैं नए तो छोड़ दीजिए, नए तो आप देंगे नहीं, आपने दिए नहीं, हमें आपसे उम्मीद भी नहीं। हम इतनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं जनाब आली, जो हमारे लगे हुए हैं उनको तो रिपेयर कर दो। जब हम डिपार्टमेंट के पास जा रहे हैं, ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट के पास, उनका कहना है कि ये जो ग्राउंड वाटर वाला जो काम है ये डीसी के हैंड ओवर कर दिया है। डीसी मैम से पूछते हैं तो वो बोलते हैं कि इनको फंड्स नहीं आ रहे, जब फंड्स आएंगे ये करेंगे। आखिरकार वो जो करोड़ों रुपए लगे हुए हैं, हेडपंप लगे हुए हैं, वो क्यों नहीं चलाए जा रहे? मेरे ख्याल से थोड़े से पैसे लगकर डिपार्टमेंट उसको रिपेयर कर सकता है, लेकिन वो नहीं चलाए जा रहे। एक तो आप वो दे नहीं रहे, न्यू ट्यूबवेल्स आप लगा नहीं रहे, नवी पाइपलाइंस आप बिछा नहीं रहे, जो लगे हुए हैं आप उनको भी नहीं चला रहे, तो फिर लोग सफर करेंगे। मैं कहता हूं कि हम लोग तरक्की की तरफ नहीं, उनकी प्रमोशन नहीं, हम लोगों की डिमोशन हो रही है, हम पीछे को आ रहे हैं। जैसा मैं आपको बता रहा हूं कि माइनिंग की तरफ से या बड़े बड़े घोटाले जो किए जा रहे हैं उनकी तरफ से हम लोगों को बैक फुट पे हमें जम्मू कश्मीर हमारा दिखता चलता दिख रहा है। अभी लोग पक्के मकान नहीं बनाएंगे, कच्चे मकान मिलेंगे। पीएमजीवाईएस का सिर्फ दावा जो है वो दावा बन के रह गया है। इसी साथ में जो पानी के लिए कुछ हैंडपंप हमारे यहाँ पे लोगों के लगे हुए थे वही के वही हैं। तालाब के लिए हजारों करोड़ों रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो ग्राउंड वाटर के लिए सारी आ, हमारे इसके लिए आ रहे हैं, वाटर बॉडी के लिए, वो हमारे नहीं लग पा रहे। आखिरकार ये विकास हो कहां रहा है? उस विकास को हम भी देखने के लिए तरस रहे हैं, वो लोग विकास देखने के लिए तरस रहे हैं। सिर्फ नारे, सिर्फ नारे। ये अफसरशाही इतनी हावी हो गई है हम लोगों पे, ये कभी हमारे काम नहीं करती, ना डेवलपमेंट करती है, ना लोगों के मसले मसाइल हल करती है, सिर्फ नारे दिए जाते हैं। माननीय मोदी जी का नाम बदनाम करने के लिए ये लोग नारे दे रहे हैं। ग्राउंड के बीच में कोई रियलिटी, चाहे वो बैक टू विलेज हो, चाहे वो ब्लॉक दिवस हो, चाहे हमारी पंचायतों की जो हम वहां पे ग्राम सभाएं लगाते हैं, वहां पे इन डिपार्टमेंटों ने आना हो, और हर चीज की शिकायत हम हमारे उच्च स्तर पर उच्च अधिकारियों से कर रहे हैं, लेकिन इसका हमें कोई भी फ्रूटफुल जो डिसीजन है वो नहीं मिल पा रहे। कहीं ना कहीं मैं कहूँगा आपके चैनल के माध्यम से, मैं एलजी जम्मू कश्मीर हमारे सिन्हा साहब से ये रिक्वेस्ट करूंगा, हमारे गांव की व्यवस्थाएं देखी जाएं, वहां पे हम लोगों को क्या प्रॉब्लम्स है देखा जाए। कम से कम डिस्ट्रिक्ट के बीच में आकर हमारे जो सरपंचिस पंचिस जो इलेक्टेड हैं उनकी मीटिंग्स तो लीजिए, हमारे साथ मीटिंग्स तो कीजिए, ताकि आपको पता लगे कि हमें प्रॉब्लम्स क्या है, हम लोग किस स्थिति से निकल रहे हैं, क्या हमारी बिजली मिल रही है, क्या हमें पानी मिल रहा है। अगर बैक टू विलेज प्रोग्राम या ब्लॉक दिवस करते रहेंगे, एक खाका है जिसको पूरा किया। मैं एक मजाक की बात आपको बताता हूं, जो बैक टू विलेज में हमारी पंचायतों में आया जाता है, एक बुकलेट हमें मिली है जिसके बीच में हमने अपने सारे काम लिखाने हैं। उस बुकलेट को पेंसिल के साथ भरा जाता है जी, एक सरपंच से पेंसिल से भर के जबरदस्ती हमारे से साइन करवाए जाते हैं, मोहर लगाई जाती है कि बोलिए कि आपने ये काम। हमने कई बार इसकी ऑब्जेक्शन करी, लेकिन कुछ नहीं है, भद्दा मजाक है जो हमने दिए हैं। जब हम डिपार्टमेंट की नलायकी वहां पे रखते हैं, उसको मिटाकर ठीक किया जाता है, बताया जाता है कि यहां पे व्यवस्था बिल्कुल ठीक है। इसीलिए प्रधानमंत्री तक यह आवाज पहुंचती है कि जम्मू कश्मीर की जो व्यवस्था है बिल्कुल ठीक चल रही है। मैं आपके चैनल के माध्यम से, मैं सभी सरपंचिस पंचिस से, उनकी तरफ से आपको यह बताना चाहता हूं कि वो जो बुकलेट हमारी भरी जाती है वो पेंसिल से भरी जाती है जनाब। सोचिए कि कितनी बड़ी धोखाधड़ी हमारे साथ की जा रही है। ये तो हालात हैं हमारे। हमारी पंचायतें कैसे हमारी पंचायतें ग्रो अप करेंगी, कैसे हमारे जो गांव हैं वो मजबूत होंगे, कैसे आप उन्हें शहर की तर्ज पे बनाने के लिए काम करेंगे? ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। ग्राउंड रियलिटी जो है जीरो है। अगर ये आप देखना चाहते हो तो जैसे ये प्रोग्राम बने हैं वहां पे सेक्रेटरीट लेवल के ऑफिसर भेजिए जो एक एक्सीएन को फोन करके पूछ सके कि यहां पे काम क्यों नहीं हुआ, जो एक डीसी को फोन करके पूछ सके कि यहां की हालात ऐसे क्यों हैं, यहां पे लोगों को पानी क्यों है, लोग गांव का, सॉरी, तालाब का पानी पीने को मजबूर क्यों है, अगर लाइट की व्यवस्था नहीं है तो क्यों है। जैसे कि हमारी पीडीडी डिपार्टमेंट की डायरेक्टर थी रेनू मुंशी जी, वो हमारी ध्यानी पंचायत में आई थी। ध्यानी पंचायत में यहाँ पे उनका प्रोग्राम रखा गया था। वहां एक तालाब के ऊपर से हमारी वायर जा रही थी, उनके कहने पर भी वो तालाब की वायर नहीं की। हमें कोई इन लोगों से, इन डिपार्टमेंटों से हमें कोई भी इच्छाएं अभी नहीं रह गई हैं। ये रब भरोसे चल रहा है। ये माननीय प्रधानमंत्री जी को गलत ठहराना चाहते हैं और गलत कर रहे हैं।
जी। ये थे मेरे साथ केली मंडी सांबा के सरपंच मिस्टर Ravinder Sambyal जी, जिन्होंने क्लियरली बताया कि कथनी और करनी में बहुत फ़र्क है और कहीं ना कहीं जो टॉप लेवल से ऑर्डर्स आते हैं और वो उनको जो है नीचे इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता प्रॉपरली, और कहीं ना कहीं लोग जो हैं, चाहे ग्राम लेवल पर हों, ग्राम स्तर पर जो लोग हैं, उन्हें भी बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। इनफैक्ट जब सरपंच और पंचों को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है और जब इनकी नहीं सुनी जा रही, तो एक आम इंसान की कहाँ से सुनी जाएगी और कैसे सुनी जाएगी? कहीं ना कहीं एलजी साहब से भी एक निवेदन है कि कृपया करके एक बार ग्राम लेवल पर जाकर पंचों सरपंचों से भी मिलिए और कहीं ना कहीं इनसे भी बात कीजिए, क्योंकि शायद ऊपर तक मेन जो जो रियलिटी है वो नहीं पहुंच पा रही है। और इस चीज़ को लेकर एक बारी पंच सरपंचों से बात करनी बहुत ज़रूरी है, ताकि जहां हम बात करते हैं ग्राम ग्राम जो ग्रामीण इलाके हैं उन्हें आगे लाने की बात करते हैं, कहीं ना कहीं ऐसा हो, कहीं ऐसा ना हो कि वो वैसे के वैसे ही रह जाएं और सिर्फ कागज़ों पर दिखे कि हाँ जी जो है विकास हो रहा है, लेकिन विकास कहीं दिख नहीं रहा। आप बने रहें the fourth estate news network के साथ। जय हिंद।